ये ऐसे क्लासेस में आपका सोगत है, आप देख रहे हैं क्लास 9 और 11 के इस्टेंटों के लिए एक बहुत दोड़ी खुसकवरी आ रही है ये निऊज है, स्कूल खुषण डिपार्टमेंट ने ट्यूट करके बताया है, समय एक घंटा पहली इनहों ने ट्यूट करके बताया है ठीक है, आप देख सकते हैं, इसमें लिखा क्या है इसको आईए पढ़ा देते हैं इसमें लिखा है स्कूल सिक्षा विवाग दौरा जारी निर्देशनुसर का च्छा 9 और 11 विद्यार्थी की बारसिक परिक्षा नहीं लिजाएगे ठीक है मतलब क्लास 9 और 11 के इस टेंटों की बारसिक परिक्षा नहीं होगी और इसके आगे लिखा है उनका मुल्लेंकन अकादमिक सत्र के दौरान पूर्ण के आधार पर किया जाएगा मतलब इसका मतलब यह है कि अभी तक जो आप घर बैठे पेपर दे रहते उनहीं में से आपका मुल्लेंकन होगा और आपका पूरा रिजल्ट उनहीं में से तैर किया जाएगा लेकिन क्लास 10 और 12 के इस्टेंटों का पेपर होना फिक्स है इनका पेपर होगा हान एक or बहुत से बच्चे का अभी मेसल आएगा कि सर हमारा तो पेपर होगया ठीक है मेरे भाई जिसका पेपर होगया तो बहुत अच्छी वाइथ है जिसका पेपर नहीं हुआ है अभी मद्ध प्रदेश के बहुत से जिलो में कॉपी बितृत नहीं की ये पेपर नहीं बितृत के गए तो उनका एक्जाम अब नहीं होना है उनका एक्जाम पोस्ट पेंड हो जाएगा ठीक है तो उनका मुल्लेंकन पुराने के आधार पर कर दे जाएगा आए देख लेते हैं और नीचे क्या है नीचे गौवरेंट दौरा ही दो दस्ताबेश है जो इन्होंने प्रजेंट किया है तो इनको हम बढ़ा करके आपको दिखा देते हैं कलम से देखिए इसे भी देख लेते हैं मद्ध प्रदेश सासन स्कूल सिक्ष्य अभियाग मंत्राले बल्ला भवन भोपाल और दिनांग आप देख लेते हैं दिनांग 16-4-21 मतलब आज और एक घंटा पहले का ये एक बहुत बड़ा नया अपडेट है ठीक है ये देख सकते हैं आप इन्होंने एक प्रस्ताव पारित किया है जिसमें लिखा है कक्षा 9-11 की बारसिक परिक्षां के लिए आयुक्त लोग सिक्षनक के पत्र क्रमांग 10-24-21 किस से निर्देश जारी किये गए थे जो आगया था ना कि अपना पेपर होगा तो उस पर ये बात कर रहा है आगे लिखा है बरतमान में कोरोना संगलों के बिस्तार से जिले में लॉकडाउन मतलब कर्फ्यू की स्थिती को देखते हुए 9-11 की बारसिक परिक्षा पूर में जारी निर्देश निरस्त किये जाती है ठीक है तो जो पूर में जारी हुआ था निर जो पहले पेपर दिये थे अर्दवारसिक बारसिक तो उन्ही के आधार पर आपका मुल लेंकन कर लिया जाए ये आज कही निश है और बहुत बड़ी अपडेट आगे क्लास 9 और 11 के इस टंटुक ले करके अब वो टेंशन फ्री रहे पूरा देख लिए जिसको पंड़ा ह पूरा देख सब्सक्राइब तो उसको पूरा कंप्लीटली पढ़ दीजेगा बाकी जो कहना चाहता ये मैं पूरा आपको समझा दिया हूं